अभी की खाबर जो सबसे बड़ी खाबर इस वक्त आ रही है वो छातुरू इलाके से आ रही है जहां पर पिंगनार का जो इलाका है वहां पर एनकॉंटर चर रहा है यह एनकॉंटर स्कूर्टी फोर्सेज और मिलिटर्स के बीच में जो है वो चर रहा है और यह जर्नल एरिय है वहाँ पर जो सिक्यूर्टी फोर्स पर जो मिलिटेंट्स वहाँ पर छुपे हुए थे उस इलाके में उन्होंने जो है वो फाइर खोला है उन पर जिसमें एक पैरा टूपर के जो जवान है वो जक्मी हुआ है और यहां से री एंफॉर्समेंट जो है वो बेजी गई मैं बता दूँ कि यह इलाका तक्रीबन किष्टवार से 45 किलोमीटर की दूरी पर है और एक बहुत गना इलाका है एक तरफ से यहां पर जो यह पिंगनार का एरिया है दूसरी तरफ से पासर कूट है और फिर अगर हम देखे जो दूसरा इलाका है फिर अगर हम इस तरफ से जा पर वहां पर एक बताया जा रहा है कि एक डोक है जिसमें ये लोग छुपे हो थे अभी अब this यहीं खाबर आ रही है कि वहां पर एक जो हमारा जो पेराट्रूपर है उसको जो है वो गोली लगी और वो जक्मी हुआ है और उसको जो है वो किष्टवार हस्पिटल की तरब ज जो है वो गेरे में ले लिया है और एक्स्ट्रा जो फोर्सिस की डिप्लाइमेंट है उसको किया गया है क्यूंकि मैं बता दूँ कि कल यहां पर प्रदान मंत्री भी जो है वो डोडा में एक जन्सभा से जो है वो संबोतित करेंगे और 18 तारीक को जो है वो जिल्ला पढ़ियाना इलाके में जो एंकोंटर हुआ था और उसके बाद जो है वो अब यह एंकोंटर आज हमें नाहिदगाम चातु का इलाका जो है वहां से जो हो खबर मिल रही है कि वहां पर अभी एक्सचेंजा फायर हुआ है और एकका दुका गोलियां जो हो चर्री में बता जहां कि कल हम आपको गज्वल दिखा रहे थे मर्कल आज यहां पर एक वक्त में हूझी और हम का जो है वह दोर होता था लेकिन फिछले कई सालों से जो इलाका मिलिटन्सी से फ्री था लेकिन अब फिर सेमिलिटंशी एक्टिविटीज की खबरे उनके मनसुभूं को नाकाम कर रहे हैं जिस तरह से पढ़्यारनाम किया था लेकिन यही खबर है कि इस वक्कत नांधगाम में चर रहा है जो जनल फॉरेस्ट एरिया है नाइद गाम का जो गाउं है उससे उपर का इलाका है वहाँ पर जो है वो चार रहा है और हमारे को जो अफिशल सोर्सिस है उन्होंने इस एनकोंडर की कन्फरमेशन की है और अभी बाकी चीजे डिटेल्स जो हमारे सामने नहीं सामने आई हैं कि ये कि इस गुफा में चुपे थे कितना नंबर है उनको हालांकि हमें सोर्सिस ने बताया है कि ये वहाँ पर एक डोग थी जो अबेंडन डोग ती जिसमें कोई नहीं था वहाँ पर जो है वो चुपे हुए थे और जब सिक्योर्टी फोर्सिस को इन्होंने अपनी तरफ आते हु पर जखमी हुआ इस पर आगे भी चलकर हम आपको डिटेल्स देते रहेंगे आप हमारे साथ बने रहें